तो हेलो दोस्तों, आप सभी का फिर से एक नई वीडियो में स्वागत है। और आज की इस वीडियो में बात करने वाले ये है वीवो का T three X five G वाला फ़ोन और ये मैंने अभी नया फ़ोन जो है खरीदा था, ठीक है। इसको मैं काफ़ी दिन से चला रहा था। तो आज की इस वीडियो में बात करने वाले इस वाले फ़ोन के रिव्यू के बारे में। अगर आप इस वाले फ़ोन को लेने की सोच रहे हैं, फाइव जी फ़ोन लेने की सोच रहे हैं जो आपको पंद्रह हज़ार से कम आपको देखने को मिल जाए, ये जो फ़ोन मैंने खरीदा था, ये खरीदा था तेरह हज़ार पाँच सौ रुपये में, ठीक है। इस वाले फ़ोन के अंदर मुझे एक तो वेरिएंट काफ़ी अच्छा मिला था। इस वाले फ़ोन के अंदर मुझे छः जी बी रैम, एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज मिली थी और मुझे लगता है कि ये काफ़ी बेस्ट होने वाला है। एक तो आपको तेरह हज़ार पाँच सौ में फाइव जी फ़ोन मिल रहा है वीवो का, साथ ही आपको वेरिएंट भी अच्छा है। और इसमें प्रोसेसर की बात करें तो आपको इसमें स्नैपड्रैगन का सिक्स जेन वन का प्रोसेसर आपको देखने को मिलने वाला है। कैमरा क्वालिटी बैक में आपको पचास मेगापिक्सल का कैमरा है, डुअल कैमरा सेटअप है। तो कैमरा क्वालिटी पे आज हम देखने वाले हैं कि ये फ़ोन आपको कैसा रहने वाला है। मैं आपको इसको छः सात दिन से चला रहा हूँ, तो मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैमरा क्वालिटी के मामले में फ़ोन कैसा है, साथ ही ये फ़ोन फीचर्स वगैरह सारी चीज़ें आज की इस वीडियो में होने वाली है। तो बस वीडियो को आप पूरा देखना शुरू से लास्ट तक, अगर आप इस वाले फ़ोन को खरीदने की सोच रहे हैं तो ठीक है। तो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग है, वीडियो को पूरा देखना शुरू से लास्ट तक। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करके चैनल को गाइस सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो वीवो का T three X five G वाला फ़ोन, और ये फ़ोन मैं इसको काफ़ी दिन से चला रहा हूँ, छः सात दिन से मैं इसका यूज़ कर रहा हूँ। बट इसको चलाने के बाद भाई मुझे काफ़ी बढ़िया फ़ोन लगा। बट आज हम देखने वाले हैं इसके जो रिव्यू के बारे में। अगर आप इस वाले फ़ोन को लेते हो तो इस वाले फ़ोन में क्या क्या चीज़ें आपको देखने को मिलने वाली है और क्या क्या नहीं मिलने वाली है, ठीक है। तो सबसे पहले देखो, जब आप इसको फ़ोन को खरीदते हो, फ़ोन को खरीदने के बाद इसका जो बॉक्स आपको मिलता है, बॉक्स के अंदर आपको काफ़ी सारा कंटेंट मिल जाता है। जब आप इसको जो है स्टार्टिंग में अनबॉक्सिंग करोगे, जैसे कि आपको एक ट्रांसपेरेंट यहाँ पर केस मिल जाएगा, जिसकी क्वालिटी भी काफ़ी कम माल की है। कोई डॉक्यूमेंटेशन यहाँ पर मिल जाती है, सिम टूल्स वगैरह मिल जाती है, टाइप सी केबल मिल जाता है, और एक आपको यहाँ पर एक फास्ट चार्जर आपको देखने को मिल जाएगा जो कि चौवालीस वाट का आता है। और मुझे लगता है कि ये चार्जर जो भाई काफ़ी तगड़ा रहने वाला है फ़ोन के हिसाब से। बाकी बॉक्स में कुछ नहीं मिलता तो इनको चीज़ों को हम साइड में रख लेते हैं, ठीक है। अब बात कर लेते हैं कि हमारे फ़ोन के बारे में, क्योंकि देखो जब आप इसको यूज़ करोगे इसमें किस तरीके जो कैमरा क्वालिटी है वो आपको मिलने वाली है। तो इसका जो सबसे अट्रैक्टिव करता है भाई, इसका जो लुक है, डिज़ाइन है फ़ोन का, वो मुझे काफ़ी पसंद आया। और बैक में आपको एक अच्छी फिनिशिंग मिल जाती है, काफ़ी प्रीमियम डिज़ाइन मिलता है, एक वीवो की ब्रांडिंग वगैरह। लेकिन कैमरे पर जब आप नजर डालोगे तो काफ़ी अच्छा आपको सेटअप मिलता है, सर्कल टाइप में डुअल कैमरा सेटअप है। बैक में पचास मेगा main camera plus two mega pixel का सेल्फी कैमरा मिलता है और साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट आपको मिल जाती है। इससे भी ज़्यादा जो कमाल की चीज़ है वो है इसका प्राइस तेरह हज़ार पाँच सौ में मिल जाता है, छः जी बी रैम और एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज के साथ आता है। वहीं पर डिस्प्ले की बात करें तो आपको सिक्स पॉइंट सेवन टू इंच की फुल एच डी डिस्प्ले मिलती है। डिस्प्ले के अंदर आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है, तो डिस्प्ले काफ़ी कम माल की होने वाली है। कोई भी कंटेंट्स वगैरह देखो तो कुछ भी दिक्कत नहीं आने की है, और इसलिए मुझे काफ़ी बेस्ट लगा। और आपको पता होगा वीवो के फ़ोन की डिस्प्ले काफ़ी अच्छी आती है। इसी के साथ साथ वहीं पर बात करें फ्रंट कैमरे की तो आठ मेगापिक्सल सेल्फी कैमरा मिलता है, जो कि मैं आपको दिखाने वाला हूँ अभी किस तरीके जो परफॉर्मेंस है भाई, इससे आप जो है फोटो वगैरह निकाल सकते हो। बाकी गेमिंग की बात कर लेते हैं, इस वाले फ़ोन के अंदर अगर आप प्रोसेसर देखोगे, क्योंकि इसमें जो है आपको स्नैपड्रैगन का सिक्स जेन वन का प्रोसेसर मिलता है, और जो मुझे लगता है कि भाई इस प्राइस में काफ़ी बेस्ट रहने वाला है। साथ ही आप सेटिंग्स में जाकर के इसमें सारी चीज़ें चेक करोगे तो यहाँ पर आपको दिख जाएंगी, जैसे कि आपको स्नैपड्रैगन का सिक्स जेन वन का प्रोसेसर मिल जाता है, छः जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज मिल जाती है। और आपको जो यहाँ पर देखोगे तो बैटरी भी काफ़ी सही है, ठीक है। और यहाँ पर आपको एंड्रॉइड वर्जन जो है फोर्टीन आपको देखने को मिल जाते हैं और मुझे लगता है कि ये काफ़ी बेस्ट ऑप्शन होने वाले हैं। लेकिन अब बात कर लीजिए, जब आप फोन को चलाओगे तो काफ़ी स्मूथनेस तो आपको दिखाई देगी। गेम वगैरह जैसे पबजी जैसी गेम भी आप जो है ईजिली इस वाले फ़ोन में खेल पाओगे। उसी के साथ साथ यहाँ पर हम बात कर लेते हैं कैमरा क्वालिटी की। बैक में आपको पचास मेगापिक्सल का कैमरा मिल रहा है। फ्रंट की बात करें तो फ्रंट में आपको आठ मेगापिक्सल का पंच होल कैमरा मिल रहा है। तो किस तरीके से परफॉर्मेंस है वो आप निकाल सकते हो। मैंने कुछ फोटो वगैरह यहाँ पर शूट करे जो मैं आपको दिखाता हूँ सैंपल के तौर पे, क्योंकि मैं इसको चला रहा हूँ भाई, काफ़ी मज़ा आया मुझे फ़ोन को चलाने में। इसके बाद यहाँ पर आप कुछ इस तरीके से फोटोज़ वगैरह है वो यहाँ पर आप निकाल सकते हो। ये फोटो है बिना किसी पोर्ट्रेट मोड के, और फोटो में डिटेल्स वगैरह जूम वगैरह आप करोगे तो डिटेल्स वगैरह काफ़ी क्लियर आपको देखने को मिल जाएंगी। पोर्ट्रेट मोड में थोड़ी सी फोटो क्या है कि अट्रैक्टिव लगती है बैकग्राउंड ब्लर की वजह से, और वो मुझे काफ़ी बढ़िया लगती है। जब आप पोर्ट्रेट मोड में आप जो है इससे फोटो शूट करते हो, सेल्फी फोटो शूट करते हो, तो मुझे काफ़ी मज़ा आया देख करके, ठीक है। इसके बाद बैक कैमरे की अगर बात की जाए तो बैक कैमरे में आप तो एंगल पे, कुछ एंगलों पे फोटो बहुत अच्छी ले सकते हो, लेकिन कुछ एंगल में क्या होता है कि फोटो भाई आपकी बेकार आती है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे हो तो बैकग्राउंड काफ़ी ज़्यादा मैटर करता है। तो यहाँ पर ये जो है भाई लाइट में था, ठीक है, तो काफ़ी ज़्यादा हार्ड सनलाइट थी, तो इस तरीके से फोटोज़ आप निकाल सकते हो। लेकिन जैसे आप पोर्ट्रेट मोड में स्विच करते हो तो पोर्ट्रेट मोड में क्या होता है कि बैकग्राउंड में काफ़ी अच्छे ब्लर आते हैं, जिसकी वजह से फोटो थोड़ी सी अट्रैक्टिव लगती है और काफ़ी कम माल की लगती है। इसके बाद यहाँ पर जो पोर्ट्रेट मोड में यहाँ पर देख सकते हो किस तरीके से फोटोज़ वगैरह आप निकाल सकते हो, तो कुछ इस तरीके से फोटोज़ वगैरह वो आप ले सकते हो पोर्ट्रेट मोड में। यहाँ पर आप देख सकते हो कलर्स वगैरह की जो फोटोज़ है वो आप कुछ इस तरीके से ले सकते हो, जो काफ़ी अट्रैक्टिव लगती हैं देखने में, जो मुझे काफ़ी बढ़िया लगी। कैमरा क्वालिटी अगर बात की जाए तो फ़ोन में कैमरा क्वालिटी काफ़ी ज़बरदस्त आपको देखने को मिल जाती है और गेमिंग पर्पज से ये फ़ोन जो है काफ़ी सही रहने वाला है प्राइस के हिसाब से अगर देखा जाए तो। लुक डिज़ाइन फ़ोन में काफ़ी बेस्ट आपको देखने को मिल जाती है, डिस्प्ले काफ़ी अच्छी है। साथ ही फ़ोन का जो लुक है वो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना, क्योंकि मुझे तो काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। और एक 5G फ़ोन है जो आपको तेरह हज़ार रुपये की रेंज में मिल रहा है, तो ये मुझे सबसे बेस्ट ऑप्शन लगता है, क्योंकि एक तो प्राइस भी कम है और साथ ही आपको वेरिएंट काफ़ी अच्छा मिल रहा है, लुक डिज़ाइन बढ़िया है, फ़ोन के अंदर डिस्प्ले काफ़ी अच्छी मिल रही है, रिफ्रेश रेट वगैरह, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट है, कैमरा क्वालिटी थोड़ी सी आपको बढ़िया मिल जाती है, क्योंकि आपने देखा होगा कि वीवो के फ़ोन के जो कैमरे आते हैं वो काफ़ी बढ़िया आपको देखने को मिलते हैं। तो मैं इसको छः सात दिन से चला रहा था, मुझे काफ़ी काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस लगा। अभी तक कोई भी इस वाले फ़ोन में प्रॉब्लम नहीं दिखाई दी कि जैसे कि कैमरे में बग्स वगैरह को लेकर के हैंग लैग वगैरह, तो काफ़ी खतरनाक चल रहा है, ठीक है। तो बाकी आप मुझे खुद कमेंट करके बताना कि ये फ़ोन आपको कैसा लगा, और आपको अच्छा लगा तो भाई आप इसको बाय कर सकते हो। बाकी वीडियो अच्छी लगे तो भाई उसको लाइक करो, और आपको कुछ भी चीज़ पूछनी है तो भाई कमेंट कर दो। तो दोस्तों मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।